Hello dear ATPS, welcome to ATP, कैसे हो आप सब लोग, I hope all of you are doing really really well और आप सब की जई और जो नीट की preparation कर रहे हैं, उन सब की preparation बहुत बहुत अच्छी चल रही होगी So guys, आज इस वीडियो में मैं आपको कई सारी important news बताने वाला हूँ हो सकता है, आप में से कुछ students को वो news पहले से ही पता लगी होगी पर जैसे कि मैंने पहले ही आपको बताया था कि कोई भी news आती है, उसकी exactly authentic information मैं आप सके साथ जरूर शेयर करूँगा, तो आज मैं आपके सामने information शेयर करने वाला हूँ जही advance के बारे में जो भी information हमारे पास है, जही minst legislative जो information हमारे पास है और जो needs related हमारे पास information है, उस बारे में हम लोग बाद करेंगे, सो घाई सबसे पहले हम लोग बात करेंगे, जही advanced के बारे में, जही advance की जो recently, जहीजर एडवांस में जो अब्लातर इसके साथ उसके साथ इससे चीड़्षार्ट करना तो उससे छेटषार करना विल नौत बूँदधी चेंज़्चेंगे इतल रुमेंगेञसी से नहीं तो उसके साथ ते चाहार ओके गाईज, सेकेंड, अब हम बात करते हैं JMAs and NEET के बारे में, तो देखिए पहली चीज़ तो यह JMAs and NEET will be conducted by NTA only National Testing Agency ही उसको conduct करने वाला है, now the next question is, वो exams किस mode में होने वाले हैं, वो exam pen paper होने वाले हैं, या online होने वाले हैं, या दो बार या एक बार, इसमें भी students को काफी confusion रहता है, तो सबसे पहले हम JMAs की बात करते हैं, JMAs की जो पूरी detailed dates हैं, exam कब होने वाले हैं, registration कब चालू होने वाले हैं, सारी चीज़ available हो चुकी है, NTA ने release कर दिया है, कल वो सारा जो सारी जो information है, वो release की गई है, इस video के जो नीचे दिये के description में link है, उसमें given है, वो ज exact data है, exact जो link है, उसका आप click करेंगे, तो you will get the file, उस file में आपको सारा जो latest dates है, सब आपको मिल जाएगा, ठीक है, तो JMAs जो है, वो दो बार ही होने वाला है, पहला January में होने वाला है, और फिर then it will be happening in the April as well, और इनके registration जो पहले वाले JMAs है, that will start on the next month, 1st September से वो start होने वाल है, लेकिन neat में काफी difference आ गया है, पहले पहले neat में भी कहा गया था, कि it will be conducted two times, लेकिन अब neat जो है, वो एक ही बार होगा, पहली बात तो ये, second, जो neat है, that will be, इस बार के लिए खास कर, that will be in the pen paper mode, pen paper mode में ही वो होने वाला है, ठीक है, तो और वो होने वाला है, में में, और pen paper mode में होगा, तो that is the main change और पूरी detailed जो list है, dates की registration कब चालोंगे, results कब आएंगे, वो सारी information भी already given है, okay guys, तो सारे links जो है, news related और जो ही latest अपने को dates मिली है, वो मैंने वीडियो की description में दिये है, और आप उनको देख सकते हैं, okay guys, I hope all of you are doing really well, bye bye, take care and love you all.